हाँ तो गाइस, Cantilever beam जो होता है उसको टैपर्ड क्यों देते हैं, इस वीडियो में हम एकदम क्लियर कर देंगे आपको। होता ये है कि जब जॉइंट से सपोर्ट से छज्जा निकलता है आगे तो उसमें हम beam देते हैं, और कहीं-कहीं ऐसा होता है कि जो beam पीछे से आ रही है उसी डेप्थ में आगे बढ़ा दिया जाता है, लेकिन वो गलत है। होता ये है कि सपोर्ट पे सबसे ज़्यादा बेंडिंग मोमेंट आता है जब ऊपर से लोड पड़ता है, ठीक है। तो हम सपोर्ट पे ही हमें डेप्थ बढ़ा देनी चाहिए और आगे की तरफ उसको टेपर्ड बना देनी चाहिए, कंपेयर टू पीछे का जो beam डेप्थ है उससे कम ही हो आगे में। उससे क्या होगा, आपका कॉस्ट बचेगा, ठीक है, डेड लोड ज़्यादा नहीं आएगा, इसलिए हम लोग टेपर्ड देते हैं। अगर सेम डेप्थ में आगे बढ़ा देंगे तो डेड लोड भी ज़्यादा आएगा उसके ऊपर, ठीक है, और छज्जा झुकने का ज़्यादा चांस रहेगा और कॉस्ट भी आपकी बढ़ जाएगी, ठीक है। ये तो बात हुई सेम डेप्थ में छज्जा के साथ beam निकालने का, एक टेपर्ड निकालने का। लेकिन अब इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात क्या होती है, स्टील कैसे प्रोवाइड करना है। होता यह है, जनरली आप देखते होंगे सिंपल सपोर्टेड beam जो होती है उसमें हायर डाया की स्टील जो होती है नीचे होती है और जो लोअर डाया की स्टील होती है ऊपर होती है, ठीक है। लेकिन इसमें एकदम उल्टा होता है। इसमें होता ये है, आज सपोर्ट सिंपल सपोर्ट beam में होता ये क्यों है वो हम समझा देते हैं आपको। होता ये इसलिए है कि जब ऊपर से लोड पड़ता है तो टेंशन जो होता है नीचे आता है, ठीक है, इसलिए भी हायर डाया नीचे देते हैं। और Cantilever beam में क्या होता है, जब ऊपर से लोड पड़ता है तो टेंशन ऊपर ही आता है, इसलिए हायर डाया की स्टील जो होती है ऊपर देते हैं और लोअर डाया की नीचे देते हैं कैंटिलीवर में। और एक चीज़ और आप ध्यान दिए होंगे, जो स्टीरअप लगाई जाती है बीमों में, सिंपल सपोर्टेड beam में जो स्ट्रिप का हुक होता है वो ऊपर के डायरेक्शन में होता है, ठीक है, नीचे नहीं होता है। नीचे क्योंकि टेंशन होता है इसलिए नीचे हुक नहीं देते हैं, लेकिन कैंटिलीवर में उल्टा हो जाता है। Cantilever beam में जब हम रिंग प्रोवाइड करते हैं तो उसका हुक नीचे होता है, क्योंकि नीचे कंप्रेशन होता है, ऊपर टेंशन होता है। तो इस तरह से आपको beam में, Cantilever beam में सरिया भी प्रोवाइड करना है। अगर ऐसा आप करेंगे तो कभी भी आपका Cantilever beam जो है फेल नहीं होगा।